हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं व्रत वाला नाश्ता। बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में और इतनी टेस्टी लगेगी ना कि आप बिना व्रत के भी इसे बार बार बनाना चाहेंगे। बहुत ही आसान तरीके से बना, बनाएंगे, बहुत ही कम सामानों के साथ बनाएंगे और बहुत ही लाजवाब होगी। साथ में इसकी चटनी जो है ना बहुत ही सुपर, मतलब इसके साथ कॉम्बिनेशन है इसका बहुत ही अच्छा है। शायद ही इस चटनी को आपने इस तरीके से बनाया होगा, तो इसे भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक बार चैनल पर विजिट ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपी डाली है, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कप sabudana लिया था और रात भर मैंने सोक करने के लिए रख दिया था। एक कप sabudana में मैंने डेढ़ कप पानी डाला था, तो एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल नहीं है। अगर आपके, आपका जो है पानी ज़्यादा है तो एक्स्ट्रा है भी, तो आप इसे छन्नी पर रख के ना थोड़ी देर रख दीजिएगा दस मिनट के लिए, ताकि एक्स्ट्रा पानी जो है निकल जाए। तो चलिए इसे अभी हम साइड रखते हैं और यहाँ पर हम ले लेंगे एक बॉल ले लेंगे, बड़ा सा बर्तन लेंगे और इसमें हम डालेंगे आलू। तो ये उबले हुए आलू लिए हमने, छः सात आलू लिए हैं और ये छोटे-छोटे साइज़ के हैं, एक दो हैं जो ठीक है, मीडियम साइज़ के लग रहे हैं, लेकिन बाकी सब छोटे-छोटे साइज़ के हैं। आप पूरे मीडियम साइज़ के लेना चाहते हैं ना, थोड़े बड़े साइज़ के आलू, तो तीन आप ले सकते हैं। और इस, इसमें ज़रूरी बात यह है कि आलू उबाल करना अच्छे से पहले ठंडा कर लीजिएगा, उसके बाद ही मैश करना है, ठीक है। तो इसे मैंने ठंडा कर करना छील लिया है, उसके बाद हम इसे मैश करेंगे। तो मैशर की मदद से हम करेंगे क्योंकि आलू पूरी तरीके से पूरे तरीके से ठंडे हो चुके हैं। तो मैशर से भी कर सकते हैं या फिर ग्रेटर है ना, ग्रेटर से भी कर सकते हैं। तो ध्यान यही रखना है ना कि आलू अच्छे से बिल्कुल बारीक हो जाना चाहिए, कोई चंक्स वगैरह नहीं रहना चाहिए। तो देखिए मैंने अच्छे से कुचल कुचल कर इसे अच्छे से मैश कर लिया है। तो देखिए अब थोड़ा बहुत हम हाथ से भी चेक कर लेंगे क्योंकि मैशर से मैंने किया है तो थोड़ा बहुत चंक्स भी रह सकते हैं। तो यहाँ देखिए बिल्कुल बारीक हो चुके हैं, फिर भी हम हाथों से ना अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे। आप ग्रेटर से करते हैं ना तो बिल्कुल बारीक हो जाएगा, हाथों से मैश करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं रहेगा, बस इकट्ठा कर लीजिएगा इस तरह से। तो देखिए हमने इस तरह से कर लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले, जैसे कि दो चम्मच हम ले रहे हैं यहाँ पर भुना हुआ जीरा और काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च बहुत ही कम मात्रा में डालना है, बस इतना में मतलब चार पाँच काली मिर्च हमने डाली है और दो चम्मच है, मतलब डेढ़ चम्मच जीरा लिया है। तो कुल मिलाकर दो चम्मच हो गया। और इस तरह से दरदरा ही मैंने बनाया है। तो इस तरह से थोड़ा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मसाले व्रत वाले हैं ना, तो बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डाल रहे हैं। यहाँ पर हम ले लेंगे सेंधा नमक, व्रत के लिए है तो सेंधा नमक हम यूज़ करेंगे। आप बिना व्रत के बना रहे हैं तो और भी मसाले डाल सकते हैं और सिंपल नमक भी ले सकते हैं।
यहाँ पर हरी मिर्च ली है दो बारीक कटी हुई, तो आप तीखा अपने हिसाब से ही रखिएगा, जितना तीखा आप पसंद करते हैं। अब हम इसे मैश कर लेंगे हाथों से। तो मसाले को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप बिना मतलब कि बिना व्रत के बना रहे हैं ना, तो इसमें गरम मसाला पाउडर भी थोड़ा सा डाल लीजिएगा, चाट मसाला, आमचूर पाउडर सभी डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो चलिए हमें सबसे पहले इसे मैश करना क्यों ज़रूरी है, आलू में बहुत ही अच्छे से फ्लेवर आ जाएगा। तो इस तरीके से ही बनाइएगा, बहुत ही अच्छी बनेगी। अब देखिए हमने लिया है यहाँ पर आधा कप मूंगफली और यहाँ मैंने सूखे में ही रोस्ट कर लिया हल्का सा, आपको सिका सिका सा दिख रहा होगा ना, तवा पर मैंने भून लिया, ना तेल ना घी डाला, बस ऐसे ही मैंने भून लिया था। और इसे ठंडा करके मैंने मिक्सी में डाल लिया है। अब इसे क्या करेंगे, पीस लेंगे। तो पीसना बिल्कुल बारीक नहीं है, बारीक भी कर सकते हैं लेकिन हल्का दरदरा रहेगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा। बिल्कुल हल्का ही दरदरा है, बहुत ज़्यादा दरदरा नहीं रखना है। तो चलिए इसमें हम डाल लेते हैं आलू में। तो सभी डाल करना इसे हमें मिक्स करना है आलू के साथ। तो रेसिपी पसंद आ रही हो ना तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और सभी के साथ शेयर भी कीजिएगा। नवरात्रा में ये बहुत मतलब sabudana के हम बनाएंगे तो sabudana वाले ना बहुत ही अच्छी लगती है खाने में, और इस तरीके से बनाइएगा बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, ना तो तेल में फटेंगे ना ऑयली ज़्यादा होगा। चलिए हम इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। आलू में जितने मिक्स होते हैं पहले मिक्स कर लीजिए, बाकी जो बचे हैं वो sabudana के साथ मिक्स होंगे। तो sabudana हम इसमें अब डाल देंगे। ध्यान रखिएगा बहुत एक्स्ट्रा पानी नहीं होना चाहिए, बस sabudana को अच्छे से छन्नी पर रखिएगा, एक्स्ट्रा पानी जो होगा निकल जाएगा। अब चलिए इसे हम अच्छे से आलू के साथ ही मिक्स कर देते हैं। धीरे धीरे मिलाकर इस तरह से मिक्स कीजिए ताकि मिक्स हो जाए। और यहाँ पे मुझे याद आया कि मिक्स करते वक्त कि हरा धनिया भी डालना है, तो चलिए बीच में हम हरा धनिया डाल लेते हैं। तो बस हरा धनिया हमने एक छोटी कटोरी सी ली है बारीक कटी हुई, आप इससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं क्योंकि हरा धनिया का टेस्ट ना बहुत ही अच्छा लगता है इसमें, जितना ज़्यादा डालेंगे ना बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चलिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है इसे। अब क्या करना है, इसे मतलब शेप देना है, नाश्ते बनाएंगे ना तो टिक्की की तरह शेप देना है, तो उसके लिए हमने पानी ले लिया है। आप चाहे तो तेल भी ले सकते हैं, लेकिन पानी से भी अच्छे से ये बन जाता है। तो बस पानी को हाथों पर अच्छे से लगा लेंगे और थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इस तरह से सबसे पहले ना गोल कर लेंगे। सबसे पहले गोल करना है, उसके बाद ही इस तरह से फ्लैट कीजिएगा तो अच्छे से ये अंदर से बंधे रहेंगे। और किनारे भी इस तरह से कीजिएगा ताकि शेप बहुत ही अच्छे से आ जाए।
मैं यहाँ छोटे छोटे साइज़ में बना रही हूँ, आप चाहे तो बड़े भी साइज़ में भी बना सकते हैं, छोटे साइज़ में भी, लेकिन बड़े साइज़ में भी मैंने बनाया है, जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। और ये देखिए, ये बनकर तैयार हो चुका है, बिल्कुल हाथों में चिपक नहीं रहा है। तो इसी तरीके से हम बनाएंगे सारे। और ध्यान रखिएगा बहुत ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए। देखिए इस तरह से थोड़ा पतला ही रखा है, लेकिन बहुत पतला भी मत रखिएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखिएगा, पकने में बहुत ज़्यादा समय ले लेगा फिर। और यहाँ देखिए, यहाँ सारे तैयार कर लिए हैं और यहाँ हमने चार पाँच मैंने थोड़े बड़े साइज़ के बनाए हैं। तो इस तरीके से भी बना सकते हैं या फिर जिस भी शेप में चाहें उस शेप में बना सकते हैं। तो चलिए अब इसे हमें फ्राई करना है, लेकिन फ्राई करने के लिए भी आप देख लीजिएगा कि कैसे फ्राई करना है। फ्राई करते समय गलतियाँ नहीं करनी है, नहीं तो क्या होगा कि ये तेल में टूट सकते हैं या फिर ज़्यादा ऑयली हो सकता है। सबसे पहले तेल या घी कुछ भी जो भी आप व्रत में यूज़ करते हैं वो आप ले लीजिए और इसे गर्म कर लीजिए, लेकिन इसे अच्छे से गर्म कर लेना है। बिल्कुल अच्छे से हाई फ्लेम पे गर्म कर लीजिए तेल को, और हाई फ्लेम ही रखिएगा अभी ही। और कब मीडियम करना है या कम करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगी। सबसे पहले हाई फ्लेम पर अच्छे से गर्म कर लीजिए, उसके बाद एक एक करके हमने डाल दिया है इस तरीके से। अच्छे से डालिएगा, थोड़ा स्पेस दे के डालिएगा, बिल्कुल एकदम नज़दीक में मत डालिएगा। और देखिए इस तरह से हमने डाल लिए हैं। अब क्या करना है ना कि नीचे से अच्छे से सिकने देना है। नीचे से सिकेगा तभी पलटना है, बीच में अभी नहीं पलटना है। तो देखिए नीचे से हल्का अच्छा सा कलर आ गया है ना, तो हम पलटेंगे। और यहाँ हम छोटे चमचे से पलट रहे हैं ताकि आसानी से पलट जाए। तो छोटे चमचे का ही इस्तेमाल कीजिएगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब हमने सारे पलट दिए हैं। तो अब दूसरे बार में क्या करना है कि फिर से उस तरफ से भी अच्छे से थोड़ा कलर आने देना है। हाई फ्लेम ही है अभी तक, तो हाई फ्लेम पे दोनों तरफ से थोड़ा थोड़ा कलर आने दीजिएगा, एक एक बार पलट लीजिएगा। और जब पलट जाए ना तो उसके बाद ना आंच को थोड़ा सा कम कर लीजिएगा, पूरा लो नहीं करना है लेकिन थोड़ा कम कर लीजिएगा, यानी मीडियम, मीडियम कह सकते हैं, मीडियम कर लीजिएगा या मीडियम से थोड़ा सा कम कर लीजिएगा। और अच्छे से ना उसी पर अच्छे से क्रिस्प होने तक पका लीजिएगा। देखिए बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है, ये बन चुका है, ये देखिए, और बहुत ही क्रिस्प बना है, आप देख सकते हैं। और तेल में देखेंगे एक भी बिखरा नहीं है, टूटा नहीं है, कुछ भी नहीं हुआ है। तो आप इस तरीके से फॉलो ज़रूर कीजिएगा। बहुत सारी शिकायतें होती है किसी के साथ sabudana बड़े जब बनाते हैं। तो चलिए इसे sabudana बड़ा भी कहते हैं। तो चलिए बाकी भी हम उसी तरह तरीके से डालेंगे, लेकिन जो हमने कम आँच किया था ना तो फिर से हम हाई फ्लेम करके अच्छे से गर्म कर लेंगे, तभी हम सारी टिक्कियाँ फिर से डालेंगे। तो चलिए ये टिक्कियाँ तो फ्राई होती रहेंगी, बड़ी टिक्की भी उसी तरह से फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ हम एक प्यारी सी और टेस्टी सी चटनी बना लेते हैं।
जो कि इसके साथ बहुत ही अच्छी लगती है। तो हमने हरा धनिया लिया है, दो हरी मिर्च लेंगे। आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं उतने में आप हरा धनिया ले सकते हैं। और जीरा का पाउडर ले लिया है, भुना हुआ जीरा का पाउडर है।
तो जीरा का पाउडर हमने डेढ़ चम्मच डाला है और उसके बाद हम डालेंगे मूंगफली। यहाँ मैंने दो चम्मच ली है मूंगफली और इसे मैंने रोस्ट नहीं किया है, ऐसे ही डाला है। आप चाहे तो हल्का रोस्ट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो एक बार बना के देखिए, उसके बाद हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और साथ में अपने शहर का नाम लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि हम भी देखना चाहते हैं हमारी रेसिपी कहाँ कहाँ से देखी जा रही है। और यहाँ हमने सेंधा नमक डाल लिया है, व्रत के लिए बना रहे हैं तो सेंधा नमक डालेंगे, बाकी आप सिंपल नमक भी ले सकते हैं। और यहाँ हम डालेंगे दही, तो दो चम्मच हमने दही लिया है और यहाँ हल्की खट्टी दही है, आपकी खट्टी दही नहीं है ना तो आप इसमें आधी नींबू का रस भी डाल सकते हैं। और हाँ, ज़रूरी बात यह है कि आप बिना मतलब कि व्रत में जो चीज़ें यूज़ नहीं कर रहे हैं ना, वो आप मत डालिएगा। अब दो कटोरी उसी से पानी ले लेंगे जिस कटोरी से मैंने दही ली थी, यानी कि कुल चार चम्मच, दो चम्मच दही तो चार चम्मच हमने पानी ले लिया है। बाकी पानी आप अपने हिसाब से कम और फिर बाद में ज़्यादा डाल सकते हैं। तो चलिए इसका ढक्कन हम लगा लेंगे और इसे हम पीस लेंगे, चटनी रेडी हो जाएगी। और यहाँ देखिए सारे snacks हमारे फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए, ये छोटे साइज़ के जो बनाए थे ना वो हैं snacks हैं, बहुत ही क्रिस्प बनती है, बहुत ही अच्छी लगती है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और साथ में ये बड़े वाले snacks भी हमने बनाए हैं जो कि बहुत ही अच्छी लगती है देखने में भी और खाने में भी। ये दो snacks ना बहुत ही मतलब कि दो snacks से ही पेट भर जाएगा। तो ये इतने बड़े जो बनाए हैं ना, इसे नाश्ता के रूप में कह सकते हैं और छोटे वाले जो बनाए हैं उसे snacks बोल सकते हैं। तो चलिए ये बिल्कुल रेडी हो चुका है बनकर। तो आप इस तरीके से एक बार बनाइए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको। आगे भी vrat ki recipe आने वाली है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मैं आपको इसे तोड़ कर भी दिखाती हूँ। ये बहुत ही, ये मतलब कि ये snacks, ये नाश्ता जो है ना ठंडा हो चुका है, फिर भी ऊपर से बहुत ही क्रिस्प है। क्योंकि बहुत लेट से मैं ये शूट कर रही हूँ तो पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है। और ये देखिए बिल्कुल अंदर से सॉफ्ट है, ऊपर से क्रिस्प है, बहुत ही टेस्टी लगेगी। अंदर तक फ्लेवर इतना मतलब कि आलू में मैंने जो मसाले मिलाए हैं बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। और साथ में इस हरी चटनी को भी इस तरीके से ट्राई कीजिएगा। तो चलिए, आपको पसंद आई है रेसिपी तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। और फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.